कुछ ही दिनों में शादी सीजन शुरू होने वाला है। हिंदू धर्म में शादी सही मुहूर्त और नक्षत्र में हो, इसका खास ख्याल रखा जाता है। हालांकि ढेरों अड़चनों की वजह से कई लोगों की शादी नहीं हो पाती या कहें कि कई बार संयोग नहीं बन पाता। अगर आपके साथ भी यही समस्या है या किसी न किसी वजह से आपका रिश्ता शादी से पहले ही टूट गया है, तो हम आपको इस वीडियो में कुछ उपाय बताने वाले हैं। हिंदू धर्म में देवी माँ की आराधना के लिए सबसे अच्छा समय है नवरात्रि। वैदिक पंचांग के अनुसार एक साल में 4 बार नवरात्रि मनाई जाती है, जिनमें से 2 बड़ी नवरात्रि और 2 गुप्त नवरात्रि होती है। 6 जुलाई से गुप्त नवरात्रि की शुरुआत होगी। इस दौरान किए जाने वाले उपाय बेहद प्रभावी होते हैं। शादी में देरी या अड़चनों को दूर करने के लिए आप कुछ उपाय कर सकते हैं। इसकी जानकारी हमें उज्जैन के ज्योतिषाचार्य रवि शुक्ल ने दी है।
नवरात्रि के प्रथम दिवस से 40 दिनों तक माँ कात्यायनी का पूजन करें। नित्य प्रति शीघ्र उठ करके, जल्दी उठ करके स्नान ध्यान करने के पश्चात माता का ध्यान करें और माता के नाम से दीप प्रज्वलित करें। लाल पीले पुष्प भगवती को अर्पण करें और मधु का भोग लगावें, अर्थात शहद का भोग लगावें और माता से प्रार्थना करें कि हे माता कात्यायनी, हमारे विवाह में जो भी समस्याएं आ रही हैं उसका समाधान करें। पत्रिका में किसी ग्रह की बाधा हो रही है, राहु, केतु, शनि, मंगल इत्यादि ग्रहों में से किसी की बाधा हो रही है तो इसमें Durga Saptshati का पाठ करें अथवा करवाएं, जिससे कि उस कार्य की सिद्धि होगी और योग्य अच्छे वर की प्राप्ति होगी। शीघ्र विवाह के लिए माता को पुष्प चढ़ाते समय हथेली में पुष्प रखें और कहें कि वरदाय नमः, शुभ वरदाय नमः, इन मंत्रों का जाप करते हुए माता को पुष्प अर्पण करें, जिससे कि माता रानी आपकी सभी संकटों को दूर करेंगी, शीघ्र विवाह की मनोकामनाएं पूर्ण करेंगी।
गुप्त नवरात्रि के दौरान मां दुर्गा को रोजाना 9 लाल या पीले रंग के फूल अर्पित करें और माता रानी की आराधना करें। इससे आपके जीवन के सारे कष्ट दूर होने लगेंगे। उज्जैन से local18 के लिए शुभम मरमट की रिपोर्ट।